आदिवासी अधिकारों को धान में रखते हुए केंद्र सरकार ने खनन कानून में एक बड़ा संसोधन किया है इसके तहट एक डिस्ट्रीक मिनरल फंड बनाया गया है इस फंड के माध्यम से ये व्यवस्ता की गई है कि देश के जो भी खनन वाले राज्य है वहां के लोगों को भी उनकी जमिन से होने वाले लाप का हिस्सा मिले केंद्र सरकार के फैसले के बाद इस एक निरने के कारण उडिसा को भी चार हजार करोड रुपिय से जादा की रासी प्राप्त हुई है कितने चार हजार करोड लेकिन मुझे आज दुख के साथ कहना है ये आप लोगों के लिए पैसा है उडिसा के आदिवाश्यों के लिए पैसा है जहां खनण होता है उस इलाके के विकास के लिए पैसा है लेकिन दुख की बात है चार हजार करोड में से यहां की सरकार बहुत कम पैसा खर्च कर पाई है वो पैसा वैसा का वैसा पड़ा हुआ है ओडिसा की सरकार को चाहिए कि आदिवाश्यों के लिए जो यह प्रावधान किया गया है उसका भरपूर लाब लोगों को दिलाएं